नमस्कार दोस्तों तो कैसे हैं आप सभी? मैं आप सभी का स्वावत करता हूँ आपके अपने यूटुब चैनल RSG के क्लासिस में तो आज हम लेकर आए हैं एकोनॉमिक्स के टॉप 10 कोस्चन तो आए शुरू करते हैं कोस्चन नम्मर बन भारत में किस तरह की विवस्ता है ए समाजबादी बी स्वतंत्र सी मिश्रित आपके पास पांच सेकंड का टाइम है आंसर है C मिश्रित विवस्ता कोस्चन टू बंदर्थ विवस्ता से आप क्या समझते हैं A निर्यात बन B आयात बन और C है आयात निर्यात बन आंसर है C आयात निर्यात बन कोस्चन नमर 3 वर्ल्ड डेवलप्मेंट रिपोर्ट किसका प्रकासन है IMF का UNDP का और IBRD का आपके पास 5 सेगंड का टाइम है सोचने के लिए आंसर है C IVRD का कोस्चन नमर 4 साम में वादी अर्थ वर्लस्ता किस से निकल कर आई है A पूंजिवाद B समाजवाद C मिस्रित आपके पास 5 सेगंड का टाइम है आंसर है B समाजवाद से आपके पास 5 सेगंड का टाइम है आंसर है B बिहार से कोस्चन नमर 6 भारत का वित्यबर्स प्राडम होता है A एक जन्वरी से B एक अप्रेल से C एक मार्च से आंसर है B एक अप्रेल से कोस्चन नमर 7 भारत में GDP का सबसे बड़ा भाग क्राप्त होता है A क्रसी से B सेवा से C है बिजली से आंसर है B सेवा से कोस्चन नमर 8 भारत में राष्ट्रे आय का आकलन सबसे पहले किस ने किया था A दादा भाई नोरोजी ने B एम जी रनाडे ने C है आर सी दत्त ने तो आंसर है A दादा भाई नोरोजी ने कोस्चन नमर 9 प्रति वक्ति आय निकालने के लिए राष्ट्रे आय को भाग दिया जाता है A देश की कुल जनसंक्या से B देश के छेतर फल से C कुल कारिसील जनसंक्या से आंसर इज ए देश की कुल जनसंक्या से कोस्चन नमर 10 राष्ट्रे आय है A GDP B NNP C GNP आपके पास 5 सेकंड का टाइम है आंसर इज बी NNP तो दोस्तों आपके दस में से कितने कोस्चन सही हुए हैं हमें कमेंट में जरूब बताएं और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर जरूब करें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ने किया है तो सब्सक्राइब करके वेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हमारे वीडियो की नॉटिपिकेशन आप तक जल से जल पहुंच सके तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में थांक्स फोर बोचिंग माइब वीडियो